हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होने वाला है, आज के क्लास में हम लोग देखिए wave, wave and acoustic का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो देख रहे थे, जिसमें हम लोग 40 क्वेश्चन देख चुके थे और आगे का आज देखने वाले हैं। ओके, तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए 41 नंबर क्वेश्चन क्या है, for different material of rod the velocity of longitudinal wave. देखिए अलग-अलग मटेरियल के लिए आप लोगों का जो वेलोसिटी होगा ना वो आप लोगों का अलग-अलग होगा। ओके, तो 41 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। 42 क्या आप लोगों का, if the length of string is L, the unit length mass is M, the tension of string is T, then the fundamental frequency of vibration is given by. तो देखिए फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है आप लोगों का one N by twelve under root T by M. तो ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है। देखिए नेक्स्ट क्या आप लोगों का, the ultrasonic wave are produced by. तो अल्ट्रासोनिक वेव जो है ना वो आप लोगों का गोल्डन वेव से प्रोड्यूस होता है। 44 क्या आप लोगों का, the nature of ultrasonic wave in air. तो आप लोगों का देखिए 44 नंबर क्वेश्चन क्या है, the nature of ultrasonic wave in air. तो आप लोग का जो अल्ट्रासोनिक वेव है ना उसका वे एयर में जो नेचर होता है वो आप लोग का ट्रांसवर्स होता है। ट्रांसवर्स क्या होता है, जो परपेंडिकुलर होता है वो आप लोग का ट्रांसवर्स होता है और जो पैरेलल होता है वो आप लोग का लॉन्गिट्यूडनल होता है। तो ये बात आप लोग को पता होना चाहिए। 45 क्या है आप लोग का, the minimum wavelength of ultrasonic wave are. तो आप लोगों का जो अल्ट्रासोनिक वेव है ना उसका मिनिमम वेवलेंथ है 1.65 into ten to the power minus two metre. 46 क्या आप लोगों का, energy is not carried by. तो आप लोग का जो एनर्जी है ना वो स्टेशनरी वेव में कैरी नहीं किया जाता है। ओके, तो 46 तक हो गया। आप देखिए नेक्स्ट क्या है, 47 आप लोगों का, a cylindrical tube open at both end has a fundamental frequency in air. The tube is dipped vertically in water so that half of its is in water. The fundamental frequency of air column is now. तो आप लोगों से फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी पूछा जा रहा है एयर कॉलम का, एयर कॉलम में अभी क्या है उसका फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। ओके, तो आप लोगों का फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी अभी भी आप लोगों का एफ ही रहेगा। ओके, 48 आप लोगों का क्या है, a uniform ring of length L, mass M is fixed at both end under tension T, then it can vibrate with frequency N by relation. तो आप लोगों का क्या हो जाएगा इसका, a uniform string of length this this है, देखिए under root two under root T by M होना चाहिए। देखिए इसका फॉर्मूला क्या होता है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो देखिए मैं आप लोगों को रिवीजन वीडियो में फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला बताई थी, आप लोग देख सकते हैं क्या फॉर्मूला होता है, N by two L under root T by mu. Mu क्या होता है, म्यू होता है मास पर यूनिट लेंथ। तो देखिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, म्यू जो होता है आप लोगों का वो मास पर यूनिट लेंथ होता है। तो देखिए इसका मुझे सभी के सभी ऑप्शन में है ना कुछ ना कुछ गड़बड़ ही लग रहा है। ओके, ये गड़बड़ क्यों है? क्योंकि इसमें देखिए एल, एल बाहर होना चाहिए। Okay, mass per unit length है। अच्छा देखिए क्या होता है आप लोगों को, N by two L under root T upon mu होता है ना ये। तो ये फॉर्मूला है जो कि मैं आप लोग को बताई हुई हूँ। और यहाँ पे अगर एन टू, अगर ये एल अंदर जाएगा तो यहाँ पे एल स्क्वायर जाएगा। ओके, एल स्क्वायर बाहर आता है तो एल के रूप में आता है, तो एल अंदर जाएगा तो एल स्क्वायर हो जाएगा। ओके, देखिए आगे क्या है, टी है और म्यू क्या होता है, मास पर यूनिट लेंथ, तो इससे ये कटेंगे तो हाँ ऑप्शन नंबर ए जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है। ओके, 48 का ऑप्शन नंबर ए ही करेक्ट होगा। कैसे करेक्ट होगा मैं आप लोगों को समझा चुकी हूँ। देखिए 49 के आप लोगों का, if the velocity of sound in air, velocity of sound air में दिया हुआ है और frequency of fundamental note emitted by a tube of length 50 centimetre open at both end. तो जब आप लोगों को दोनों एंड से ओपन होगा और लेंथ दिया हुआ है और वेलोसिटी ऑफ साउंड, तो आप लोगों से पूछा जा रहा है frequency of fundamental note. Okay, तो इसका क्या हो जाएगा, तो देखिए मैं आप लोगों को ओपन एंड वाला फार्मूला दिखा देती हूँ। देखिए जब आप लोगों का ओपन ऑर्गन पाइप होता है तो उसके लिए फंडामेंटल मतलब फर्स्ट हार्मोनिक, इसके लिए फार्मूला क्या होता है आप लोगों का, frequency equal to V upon two lambda. Okay, ये फार्मूला आप लोग देख लिए क्या होता है, frequency equal to V upon two lambda. अब देखिए क्या है, यहाँ क्या पूछा जा रहा था, तो फ्रीक्वेंसी अपन लेमडा नहीं एल था, मैं उसको क्या पढ़ रही हूँ, वी अपन टू एल था। ओके, तो फ्रीक्वेंसी ये था। तो आप लोग का देखिए ये मीटर पर सेकेंड में, ये सेंटीमीटर में है, तो आप लोग 50 सेंटीमीटर को मीटर में चेंज कैसे करते हैं, देखिए 50 सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करने के लिए आप लोग ten to the power minus two से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब फिफ्टी अपॉन हंड्रेड मतलब फाइव बाई टेन मतलब वन बाई टू। ओके, तो और ये वी कितना दिया हुआ है थ्री फिफ्टी और टू एल कितना दिया हुआ है, एल आप लोगों का फिफ्टी बाई टू मतलब वन बाई टू मतलब जीरो पॉइंट फाइव है, तो वन बाई टू कीजिए, तो आप लोगों को कितना आ रहा है थ्री फिफ्टी हर्ट्ज आ रहा है। ओके, तो देखिए आप लोग फोर्टी नाइन नंबर कहीं और से चेक कर लीजिए कि, क्योंकि आंसर में ये दिया हुआ है और हम लोग का फार्मूला होता है आप लोगों का फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का। Okay, open, open organ pipe के लिए V upon two L. Okay, sorry मेरा गला फंसा हुआ है। ओके, आप लोगों का वी अपॉन टू एल होता है ना, तो वी दिया हुआ है थ्री फिफ्टी मीटर पर सेकेंड और टू इंटू एल कितना है, एल पचास सेंटीमीटर है, पचास सेंटीमीटर मतलब वन बाई टू मीटर, तो वन बाई टू कीजिएगा आप लोग, तो ये टू से टू कर जाएगा तो आप लोग को थ्री फिफ्टी हट जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आ रहा है मुझे, बट आंसर में दिया हुआ है ये, तो पता नहीं क्यों दिया हुआ है, तो आप लोग एक बार कहीं और से भी चेक कर लीजिएगा। ओके, चलिए देखिए नेक्स्ट क्या है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन क्या है, a resonating column of air contains, a resonating column of air contains, तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, Stationary longitudinal wave. Okay, आप लोगों का जो रेजोनेटिंग कॉलम होता है ना एयर कंटेंट्स के लिए, आप लोग का स्टेशनरी लॉन्गिट्यूडनल होता है। लास्ट में मैं आप लोग को पूरा आंसर की भी दिखा दूंगी, वन का ये किसका क्या है। ओके, फिफ्टी वन क्या डेसिबल इज, तो डेसिबल जो आप लोग का है ना वो साउंड का unit, a measure of sound level. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके, याद रखिएगा। फिफ्टी टू क्या आप लोग का a wave represented by the equation y equal to A cos k x minus omega t is superimposed with another, another wave to form a stationary wave such that the point x equal to 0 is a node. The equation of the other wave is, तो आप लोग को दूसरा इक्वेशन का जो इक्वेशन होगा ना दूसरा वेव का, ओके, किसी किसी, किसी ने किसी के साथ सुपर इम्पोज कर रहा है ना, तो दूसरा वेव का जो इक्वेशन है वही पूछा जा रहा है। तो आप लोगों का ये होगा, मतलब कि x equal to zero is a node पूछ बता रहा है, तो आप लोगों का ये होगा minus A cos k x plus omega t. Fifty three के आप लोगों का the displacement of a particle in a string stretched in x direction is represented by y among the following expression for y those describing wave motion. तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, इसका ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। ओके, सभी के सभी इसका सही है फिफ्टी थ्री का। फिफ्टी थ्री हो गया। देखिए नेक्स्ट क्या है, as a empty vessel is filled with water frequency is increased. Okay, fifty four का ये हो जाएगा। देखिए फिफ्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या है आप लोगों का, as a empty vessel is filled with water frequency is, तो आप लोगों का इंक्रीज्ड हो जाएगा। फिफ्टी फाइव क्या, in the case of a closed organ pipe harmonic are present. तो आप लोग का क्लोज्ड ऑर्गन, ऑर्गन पाइप में आप लोग का जो हार्मोनिक होता है ना वो आप लोग का ऑड होता है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्या है, फिफ्टी फाइव तक तो हो चुका है। फिफ्टी सिक्स है आप लोग का, if the flat glass thickness is T then the fundamental frequency of vibration which are produced by glass pieces. तो आप लोग का इसका क्या होगा, तो उसका आप लोगों का ये करेक्ट है। देखिए फिफ्टी सेवन नंबर जो क्वेश्चन है वो मैं आप लोगों को वेव ऑप्टिक्स के रिवीजन वीडियो में ये रिलेशन बताई थी। क्या रिलेशन था आप लोगों को, velocity of particle is equal to negative of velocity of wave into slope of y x curve. Okay, d y by d x का था, d y by d x था slope of, slope of y x curve. Option number जो ए है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। मैं आप लोगों को रिवीजन वीडियो में ये रिलेशन बताई थी। फिफ्टी एट क्या आप लोग का, if radio wave and ultrasonic wave both are wave, both the wavelength are equal if, जब रेडियो मतलब कि रेडियो वेव और अल्ट्रासोनिक वेव का वेवलेंथ इक्वल होता है यदि, यदि फ्रीक्वेंसी जो रेडियो वेव का है वो ज़्यादा हो जाता है फ्रीक्वेंसी अल्ट्रासोनिक वेव से। ओके, देखिए फिफ्टी नाइन नंबर क्या है, in the case of closed organ pipe of length L for the fundamental note the ratio velocity is frequency is equal to.
तो ये आप लोगों का फोर्टी वन है। नेक्स्ट क्या है, sixty number, unlike a laboratory sonometer a string instrument is seldom plucked in the middle. Supposing a sitar string is plucked at about one by fourth of its length, the most prominent harmonic wave is. तो आप लोगों का इसका क्या होगा, तो इसका आप लोगों का होगा सेकेंड। सिक्सटी वन क्या आप लोग का the rate of transfer of energy across unit per second is called. तो क्या है, the rate of transfer of energy, मतलब transfer of energy per unit area per second. तो ये आप लोगों का क्या है, तो ये आप लोगों का energy current, okay, energy current है। वेलोसिटी सब तो नहीं है, ये सब है ही नहीं, यही है एनर्जी करंट। सिक्सटी टू के आप लोग का E is the bulk modulus of the gas then. तो देखिए मैं आप लोग का ये भी रिवीजन वीडियो में जो थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर का रिवीजन वीडियो बताई थी उसमें मैं बताई थी बल्क मॉडुलस क्या होता है, ओके। तो ये होता है आप लोग का volumetric strain, stress upon volumetric strain, okay. Sixty two का आप लोग का ए हो जाएगा। देखिए सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए सिक्सटी थ्री के आप लोग का the vibration of the string into one segment is called. तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, vibration of the string into one segment is called fundamental mode of vibration, okay. क्या हो जाएगा, the vibration of the string into one segment is called fundamental mode of vibration. Option number A जो है ना वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए आज सेवेंटी सिक्स तक कर देते हैं, उसके बाद जो बचेगा वो नेक्स्ट लेक्चर में होगा। देखिए सिक्सटी फोर के आप लोग का वेलोसिटी ऑफ ग्रेडियंट दिया हुआ है D W upon D K, the derivative of omega with respect to K is called क्या होगा, तो आप लोगों का क्या होगा, तो आप लोगों का ये होगा ग्रुप वेलोसिटी। ये आप लोग का फोर सिक्सटी फाइव क्या है आप लोग का, in adiabatic condition E equal to gamma P where gamma equal to C P by C V for air is. तो आप लोग का जो C P by C V जो है ना वो एयर के लिए आप लोगों का क्या होगा, तो एयर के लिए आप लोगों का होगा वन पॉइंट फोर वन। देखिए एयर मतलब समझ में आ रहा है, एयर क्या, एयर में ज़्यादातर क्या होता है, एयर में नाइट्रोजन ऑक्सीजन मतलब एन टू ओ टू, मतलब कहने का क्या मतलब है डायटोमिक। तो डायटोमिक के लिए गामा का वैल्यू मैं आप लोग को बताई हुई हूँ, मोनोएटॉमिक के लिए वन पॉइंट सिक्स सिक्स, और डायटोमिक के लिए वन पॉइंट फोर और ट्राइएटॉमिक या फिर पॉलीएटॉमिक के लिए one point three three, okay. तो आप लोगों का कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा सिक्सटी फाइव का, सिक्सटी फाइव का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी सिक्स के आप लोग का ultrasonic, infrasonic and audio wave travel through a medium with the speed V U, V I and V A respectively then. तो आप लोग का रिलेशन पूछा जा रहा है कौन सा करेक्ट होगा, तो आप लोग का ये रिलेशन करेक्ट होगा।
देखिए सिक्सटी सेवन के आप लोग का the velocity of sound is largest in. देखिए ये क्वेश्चन ऑनर्स पेपर में भी आया था, सिक्सटी सेवन नंबर जो है velocity of sound is largest in. तो आप लोग का वेलोसिटी ऑफ साउंड जो लार्जेस्ट, लार्जेस्ट होता है वो आप लोग का स्टील में होता है। ये क्या है, the distance between any two successive compression zone in a medium in which the sound wave of fifty centimetre wavelength is travelling. तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, फिफ्टी सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्या आप लोगों का, a transverse wave is described by the equation y equal to this, the maximum particle velocity is four times of the wave velocity. तो मैं आप लोगों का इसका बताई थी, इसका आप लोगों का पाई why not हो जाएगा। ओके, सिक्सटी नाइन आप लोग एक बार देख लीजिएगा। क्या पूछ रहा था, the maximum particle velocity is four times. ये क्वेश्चन मैं पहले ही बताई हूँ जहाँ तक मुझे याद है। ओके, इसका सी होना चाहिए। देखिए सेवेंटी क्या है, the excess pressure in a longitudinal wave is given by. तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, सेवेंटी का excess pressure of given by E U upon V. ये भी मैं पहले बताई हुई हूँ। सेवेंटी वन क्या है, the temperature at which the speed of sound in air becomes double is at twenty seven degree Celsius. The temperature at which the speed of sound in air becomes double its value, its value at twenty seven degree Celsius is. तो आप लोगों का इसका आंसर होगा nine hundred twenty seven degree Celsius. And closed organ pipe emits harmonic. तो क्लोज्ड ऑर्गन पाइप में आप लोग को ऑड नंबर का हार्मोनिक मिलता है वन थ्री फाइव। ओके, देखिए नेक्स्ट, अच्छा सॉरी दिखाई नहीं दिया होगा। सेवेंटी टू क्या आप लोग का एन और an an closed organ pipe emits harmonic in the ratio, तो ये आप लोग का one is to three is to five हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्या है, an open organ pipe emits harmonic in the ratio. तो आप लोगों का ओपन में कौन सा होता है, ओपन में होता है one two three. In an open end of an organ pipe the pressure variation is. तो आप लोग का जिसमें ओपन एंड होता है ना उसमें प्रेशर वेरिएशन क्या होता है, तो इसमें प्रेशर वेरिएशन आप लोगों का जीरो होता है। Degeneracy in stretched membrane, membrane means that. तो आप लोगों का इसका क्या हो जाएगा, तो इसका आप लोगों का होगा there are several mode of vibration for same frequency. Seventy six क्या है, the speed of transverse wave in a stretched thin membrane is given by V equal to under root T by M, where M is the, तो एम आप लोगों का क्या होता है, एम आप लोगों का होता है सरफेस डेंसिटी। ओके, तो आज के वीडियो लेक्चर में क्या हुआ, आज के वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों को देखिए अभी भी बाकी है, अभी आप लोगों का जो वेव का है ना, अभी वेव का ऑब्जेक्टिव बाकी है, देखिए कितना सारा है अभी। ओके, सिक्सटी थ्री क्वेश्चन अभी और है, हम्म, अभी सिक्सटी थ्री क्वेश्चन और है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और भी कोई भी वीडियो चाहिए होगा तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताते रहिएगा। अगर हो सके तो मैं सभी वीडियो बना के आप लोग के लिए अपलोड कर दूंगी।
तो चलिए thanks for watching my video and thanks for coming Supriya education hub. Video खत्म हो जाने के बाद जो एडवर्टाइजमेंट चलेगा उसको प्लीज़ मिस मत कीजिएगा, एडवर्टाइजमेंट को पूरा देखिएगा। तो okay bye, thank you, all the best for your next exam.